अभिनेत्री डेजी शाह भी हर साल अपने घर पर बापा का स्वागत बहुत ही उत्साह के साथ करती हैं। इस साल भी इनके घर पर बापा पधारे हैं और बेहद खुश नजर आ रही हैं। अब डेजी, कितने खुश हैं आप, कितना इंतजार करती हैं कि बापा को घर पर बुलाया जाए, उनकी आवभगत की जाए, उनकी सेवा की जाए?
लुक फॉरवर्ड करते हैं गणपति के लिए। वो डेफिनेटली बापा के आने की खुशी होती है और आई थिंक पूरे साल में ये एक ही फेस्टिवल है जिसके अंदर मेरा पूरा परिवार एक साथ आ जाता है। जो अहमदाबाद से, गुजरात से जो मेरे सारे मम्मी के साइड के कज़न्स हैं वो सारे आ जाते हैं। कोविड की वजह से, ऑब्वियसली पेंडेमिक की वजह से पिछले दो साल नहीं आ पाए थे, पर ये साल पूरा जिंग बैंग आया है अहमदाबाद से।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। और हम देख सकते हैं कि डेजी के घर पर जो बापा पधारे वो एक बापा नहीं है, दो हैं, एक साथ दो दो बापा और लाल रंग के हैं। ये दो बापा जो आपने प्रतिष्ठापित किए हैं, इसके बारे में कुछ बताइए।
आ, हम एक्चुअली एक ही बापा लाते थे, तो जब हम बापा को लेने गए थे एक साल, मतलब आई थिंक सेकेंड या थर्ड ईयर था वो, जहाँ पर मेरे जो नेफ्यूज़ है, अ, मेरी बहन के बच्चे, वो लोग भी आए थे साथ में।
हाँ।
तो वहाँ पे जब हम बापा को लेने गए थे तो उन्होंने बोला कि अ, अ, मम्मी मासी हम हम भी एक छोटा सा गणपति की ले क्या हमारे लिए। तो I think that is a story behind कि तब से हमारे घर पे दो बापा आने लगे, एक बड़े और एक छोटे।
अच्छा, और ये जो लाल रंग के बापा है, ये इनका इनका कलर भी काफी अनूठा है और ये जो सजावट है ये भी काफी अलग नजर आ रही है, इसके बारे में क्या कुछ कहना चाहेंगे?
हम्म।
आपने खुद सजावट की है?
आ, नहीं। <laughs> मैंने ओवरलुक किया है। आ, मुझे पता था कि मुझे बापा का डेकोरेशन कैसा चाहिए और आ, मुझे सिंपल रखना ज़्यादा पसंद है। मुझे ज़्यादा मतलब जब भी बापा जैसे गणपति के टाइम पे मुझे फोकस बापा पे चाहिए, बाकी आसपास का जितना भी जो भी डेकोरेशन के लिए चीज़ें हैं वो खाली एनहांस करने के लिए मैं यूज़ करती हूँ। और जैसे आपने कहा कि इट्स रेड और जो उनके ऊपर जो वर्क है वो डायमंड का है, तो
हाँ, वही मैं पूछना चाह रहा था कि ये जो डायमंड वर्क है, मुकुट जो है, उनके सूंड के नीचे जो डायमंड वर्क किया गया, बहुत ही अलग एक फील आ रहा है, इसके बारे में क्या कहेंगे?
हम्म। आ, सिंपल लगता है, एलिगेंट लगता है और आ, पता नहीं मतलब आ, एक आई थिंक एक अट्रैक्शन है, एक मतलब इसके पीछे कोई रीज़न है नहीं, पर मुझे ये रूप बाबा बापा का बहुत पसंद है और जब से मैंने ये कलर लेना शुरू किया है तब से मैंने चेंज ही नहीं किया है। मेरे घर पे हर साल सेम ही रूप आते हैं।
सेम ही रूप आते हैं। और क्या आपको पंडाल हॉपिंग करना बहुत पसंद है? पंडाल पंडाल जा, जाकर गणपति के दर्शन करना बहुत पसंद है? क्योंकि कई सितारे ऐसे हैं जिनसे मैंने बात की और उन्होंने कुछ ऐसी यादें शेयर की कि मुझे वो जाया करते थे और उन्हें बहुत मजा आता था।
हम्म। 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 डेफिनेटली मुझे जाना पसंद है, पर कभी-कभी नहीं जा पाती हूँ और कोशिश करती हूँ कि जो जैसे लाल बाग के राजा है, पर वहाँ पे भी बहुत पापड़ बेलने पड़ते हैं वहाँ पर अंदर जाने के लिए, तो वो है एंड अंधेरी के राजा है, तो ऐसे तीन चार पंडाल है जहाँ पे मैं जाने की कोशिश करती हूँ। और बाकी इनविटेशंस आते हैं काफ़ी जगह पर। आ, क्या होता है ना कि बहुत सारी जगह ऐसी है जहाँ पे हम हमको बुलाते तो है बापा के दर्शन करने के लिए, पर बापा के दर्शन एक साइड रह जाते हैं, उनके फोटोग्राफिंग सेशन शुरू हो जाता है। तो वो एक चीज़ मुझे कहीं ना कहीं खटकती है कि आई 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 रियली अप्रिशिएट के लोग बहुत सारा प्यार देते हैं, उनको फ़ोटो चाहिए, but they don't really understand के फ़ोटो हम देंगे but just give us five minutes, हम एक बार बापा के पैर पड़ ले, हम ना उनका माथा टेक ले, उसके बाद आपको जो करना है, आपको फोटोज लेने हैं वो ले लो, बट पाँच मिनट दे दो हमें खाली बापा के पैर पड़ने के लिए।
हाँ। बिल्कुल बिल्कुल। और बापा से जुड़ी आ, जुड़ा कोई खास आपका फेवरेट गाना या कोई खास नारा आ, बापा से जुड़ा जो सुनाना चाहेंगे आप?
आ, वैसे तो कुछ है नहीं, मतलब जब से मैंने एक्चुअली गणपति का जो आ, माहौल है वो एंजॉय करना शुरू किया है, वो ऑब्वियसली अर्पिता के गणपति से, और आई थिंक वो उनका जो नासिक ढोल का जो पूरा जो होता है, I think that is iconic, और वो एक चीज़ है जिसे मैं हमेशा लुक फॉरवर्ड करती हूँ।
हाँ।
मतलब वो एनर्जी कुछ और होती है, मतलब अगर आपको डांस नहीं भी करना है तो अपने आप पैर चलने शुरू हो जाते हैं। I think the entire vibe is completely different when you have so many people playing इतने बड़े बड़े नासिक ढोल, तो वो एक चीज़ है जो बहुत ही ज़्यादा वाइब्रेशनल है, हाई एनर्जी है।
चलिए एबीपी न्यूज़ से खास बातचीत करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया और धूमधाम से आप ये त्यौहार मनाएं और यूं ही खुश रहें, हमारी ये शुभकामना।
Thank you so much.
तो ये थी हमारे साथ अभिनेत्री डेजी शाह, जिन्होंने बताया कि बापा का किस कदर वो इंतजार करती हैं कि घर उनके आएं और बहुत धूमधाम से इस त्यौहार को मनाएं। कैमरामैन रवि पांचाल के साथ रवि जैन, एबीपी न्यूज़ मुंबई।